दिली फरहत महसूस हुई और बहुत से लोग नाराज भी हुए शुरु शुरु में, वकील पर निक्का तो वकील नाराज हो गया है, अदना देरे उपर बहुत हुए, लेकिन वो ही है कि वो टीवी वाले, उसको सबालते रहे हैं, जो कि ये टीवी पर हुआ था ना, और ये जो पर इन दिल भी हुए, अधिन मर्स हुए, फ्लिफ से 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 सुवेटी में, फिर लास्ट मैंने की आता, एटी में, बार्च एटी में एटी से एटी में तक अपरें एटी मन तक, ये भी देखिया आपकी तरफ से होता है, अधिनों ये अग दोस्ते है वो जनल बाहर राजी में था उसमत पिर मैं उनके कहने पर लाहूर चला गया उनका इतकाल वोगे भी पांच-छे में देने पहले है वो आगे तो उन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया अब खुदा की रफ्स होता है जो दिल सिकास्ता था तो अल्हा ने मुझे वसीला बना दिया 80 से 81 तक एक साल पूरा मैंने किया हर हफते केलिविजिन पर तो वो रह गया उसको क्या आप देखते हैं रिजवी साब अलिफ नून के अलावा आपने स्टेज के हवाले से भी बहुत काबल कदर काम किया और अदबी लिहास से आपको बहुत से बड़े बड़े अदीबों और शायरों के साथ बैटने का मौका मिला सादत हसन मंटो और फैजमत फैज साहब इस हवाले से कुछ अपनी यादे हमारे साथ शेयर कीजिए मंटो साथ तो मैंने कुछ थोड़ा वक गुदारा था लाहर में अर्वटा और फैज साहब थे फैज साहब के साथ भी बहुत बड़ी मुझी खाते रही और वाली उन्हों है बहुत सपोर्ट किया जो मैंने ड्रामे किये तो उनके साथ ही चुरू किया था च चुरू कि भी आट करते हीны तो मैंने उससे शुरू किया है घुरे था ॉर्व हाला वरावे मैं वर्मियां तो ड्रामे की है मैं स्टेज ड्रामे करा दिपे-धा स्टेज ड्रामे का अदिगी था मैं एधर करता था मेरे कहला कि मेरे 25-30 ड्रावे तबील ड्रावे ये स्टेज पर खेले गए तो मैंने खुदी लिखा और डारेक्ट लिया और उसके एक्टिक भी की थी जी जी ता ये जी जी अडी कीौने श्कुरे देखलों आजए हो आदमी और बहुत अच्छा टर्याला ने वेसे हुदि आज लिखा इए खतना फूर्ट लेखाए देั้ए हुद है कराची के बारे में था वो बना अच्छा उसको आपको बता नहीं सकता है क्या था देखने सी बता चाहता था पिर दूसरी है कि वह जो बार के जनावे ते कुछ उनको बने अडेप्ट भी किया और मतलब यह लगता था कि हमारे ही माशरे की बात हो रही है जी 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 तो ऐसे जो सूट करते थे मुलके हिजास है को मैंने उर्दो में डाला और वो भी ड्रामे मुझे पदा उसमें एक ड्रामा था आर्फी मुझे बहुत अच्छा लगा और उसको लिक्का भी मुड़ी मैनत था तब लेकि वो बिलकुल लगता था कि मैंने ही लिक्का हुआ है तो बाक सीखा अपने इर्दगर्द के माहौल से लोगों की जो इंटराक्शन होती है एक दूसरे के साथ लेकिन एक अधीब और एक मुसन्निफ की हैसियत से आपके खायल में आपको सबसे ज़्यादा फाइदा किस बात से हुआ में रुसी कहानिया यह मेरी बड़ी माभूब चीज और यह मैं उस लगाने में हुआयू रसाला निकलता था जी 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 लोगों के साथ मेरी इंटराक्शन ही था चिरागा सनातरा तो आप ते मुझे असल में बहुत वजीराई मुझे पतर नहीं क्या मुझे बात थी कि यह लोग मुझे बहुत सिरियस नियते थे अच्छा हाँ तो मैं उसके साथ बैठता था काफी हाउस में टी हाउस में तासरी काजमी है जैसे इस साथ भी मेरे काफी हुआ रहा है लाहुर की अदबी सरगर्मियों का जिक्र मैंने अक्सर किताबों में पढ़ा है अलहमरा आर्ट्स काउंसल का आपने जिक्र भी किया ये बताईए कि पार्क टी हाउस में आप बैठा करते थे कुछ उस दोर के हवाले से भी अपनी यादें आप हमारे साथ शेयर कीजिए पर गया तो बहरे तो लाहर बेवी तरह गया फिर वह दासे गांदी और ये ये हमारे गुरूप जो उभर किया या उस अमारे थे आपकी बाते सुनकर अंदाजा होता है कि आपका बेशतर वक्त लिखने लिखाने में गुजरा और हम सब को पता है कि किस कदर कामियाब थे हापस में ये बताईए कि जो नौजवान लिखने वाले हैं उनके बारे में आपकी क्या हिदायत है कैसे वो अपनी तहरीरों को बेहतर बना सकते हैं वो जो आगए ही होती है वो आगए है से खिर नौजवालों को अबसरे ना जी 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 पज्याव इन्यूर्स्ट्री की बहुत बड़ी थी अब पब्लिक लाब लेरी थी म्यूजियों के पीछे तो ये सब हमारी दर्ब गाये थी जाके बैठके पढ़ताते हैं तो अबने दुख काफूर हो जाता है तो उसको पढ़के इतना रिच चीज़े थी वो इतना रिच खाना काई रिच पहना इतना रिच रुआ कभी लेकि वो मुझे बहुत उनकी कदर मेरे दिर में बहुत दूई विजवी साब अगर आप मुनासिब समझें तो आप अपनी नौजवानी और अपने बच्पन के बारे में हमारे सामईین को कुछ बताएं I'm sure कि वो बहुत जादा इस बात में दिल्चस्पी रखते हैं ते हमारे बड़े बड़े जोर से गुजरा हूँ गुरुबत से मैं गुजरा हूँ बहुत ही गुरुबत मैं मतलब है आया तो साम बड़े अच्छे बतावस्ति कराने ते बियार के इंडिया उसे इस्पेक्टर से वहाँ पे बियार में तो जबारे में बड़ी इस्पेक्टर बड़ी चीज होता है वो भी बहुत अच्छे खेयाराद के अभी से वो बहुत मुझे काट्रोल रखते थे मतलब मुझे कोई जादा शारात वगरा का मोखा भी निलिकता था लगे लिए है कि उनकी तर्वियत बहुत थी लिए है कि जो कुछ मैं ते सीखा मर्थभी तोर पे मैं अपले बाट से बहुत सीखा विरुस को में जाए है लिए कि पढ़ना चुरों के चीज़े के मुझे के सुफियाद सुफियों की इंकी उनकी और तुर मैं बहुत मज़रों पर भी किया हूँ बहुत मैं यह सब चीज़ें जो है नहीं कर्कियों नहीं चाहिए यह नहीं कि सिर्फ़ारी है तो शाहरी करें और इसे मस्वरी किया है जितने दोस्ते पर लाहुर में वे सब मस्वरी थे शाकिर अली साब देख पिस्पल्ते वह बेहुत स्कूल अफाथ के जब नेस्टन के और जफाथ पे है यह साथ मैं रहा भी हूँ मैंने सुनाए लंदन भी आप कई दफाए हैं उस बारे में जड़ा बताइए तो मैं आया था लंदन में तीन चार बार आया हूँ मैंने स्टेंज ड्रमें भी वाँ किया है एक पहला ड्रमा मैंने किया था इसकी बीवी कि कर्शावार बड़ा पॉप्लर हुआ था मैंने किया था और दूसरा किया था आर्ट थेटर है वहाँ पे जो टीवे स्टेशन के करीम है बिल्कुर उस टीवे स्टेशन के नाम में भूल रहा हूँ अबर मेरा जावा था चोर बचाए शोर वह जाने ख़़ा इसे उसमें समय है तक होत लोग ऐसे देखने के लिए और मुझे बड़ा बजाया था लजबी साब बिल्ला शुबा टीवी ने आपको बहुत मकबूलियत बखशी मगर आजकल जो ये यूट्यूब और इंटरनेट एकसस की वज़े से और जो नई आईफोन टेकनोलिजी है उस वज़े से मेरा ये ख्याल है कि आपकी मकबूलियत में बेमिसाल इजाफा होगा कोशिश कीजिए कि आप अपने तमाम काम को अगर किसी तरह कमपाइल कर सके ये तो बहुत अच्छी खबर सुनाई है आपने विज़े साब मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ वैल्यू रीडियो की जानब से और हमारे सामेइन की जानब से कि आपने अतना वक्त निकाला इतनी अच्छी बाते हमारे साथ की अपनी यादों को शेयर किया अपने इसे में बड़ी खुशी होती है आप देसे लोगों से मिलके तक्रीम बनाकाती थी राम को खुश रखें आमीन आपको अपनी आफादा से रामत तो रखें कि अपने आपको अपने आपको खुशी होती है